जय जय श्री राम मित्रों, जय हिंद। मैं आनंद राजाध्यक्ष, मेरे चैनल Sun Mere Hindu Re पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज का एक थोड़ा सा अलग विषय है। एक पुराना संस्कृत सुभाषित है जो मैं आपको अभी दिखाने जा रहा हूँ। ये देखिए, एक ही सेकंड। आलस्य हिम आलस्यम हि मनुष्याणां शरीरस्थो महान रिपुः। अब इसका अर्थ क्या होता है और इसमें ये रंग क्यों है? तो रंगों का ही पूरा खेल है और इसी में आज के हिंदू के, भारत के हिंदू के परिस्थिति का लेखा जोखा है, कैसे वो देखते हैं। आलस्य में, आलस्य का अर्थ क्या, मतलब इसका अर्थ क्या होता है कि आलस्य ही मनुष्य के शरीर का, शरीर में जो रहता है वही उसका सबसे महान शत्रु है। रिपु का अर्थ है शब्द, शत्रु। तो मनुष्य के देह में ही उसका सबसे बड़ा शत्रु रहता है और वो है उसका आलस। अब आते हैं इसके रंगों पे, जिसमें ये पूरा खेल एक्सप्लेन किया गया है। आप ल को देखेंगे तो वो लाल है और उसमें आप देखेंगे तो कम्युनिस्टों का हसिया हथौड़ा है। तो कम्युनिस्ट या कहिए वामपंथी, वो क्या कहते हैं? वो यूनियनबाजी करते हैं, मतलब उद्यम या उद्योगिता को परावृत्त करते हैं। कहते हैं नहीं, काम मत करो, मेहनत का काम मत करो, बैठे रहो, यूनियनबाजी करो, नहीं तो काम से ज़्यादा अपने कर्तव्य से ज़्यादा हक की मांग करो, अधिकार की मांग करो कि हम काम करेंगे तो काम नहीं करेंगे, हमें पैसे इतने चाहिए, उसके हिसाब से भी हम इतना ही काम करेंगे, उतना ही काम करेंगे, वगैरह वगैरह वगैरह। अब ये करते करते आपका जो काम है वो महंगा पड़ रहा है, कहीं स्पर्धात्मक नहीं हो रहा है वगैरह वगैरह, उससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपकी यूनियन बन गई, आपसे मेंबरशिप आ गई, स्ट्राइक करेंगे, मैनेजमेंट से सेटलमेंट करेंगे, उनका धंधा सेट हो गया। कम्युनिस्टों ने कभी किसी को नौकरी लगाई नहीं, नौकरियां खाई भरपूर है, कंपनियां बंद भरपूर करवाई है, लेकिन कभी भी मतलब अनकॉम्पिटिटिव बनाकर, स्पर्धा से बाहर करके इतनी महंगी बना, कंपनियों का प्रोडक्ट इतना महंगा बना दिया कि कंपनियां बंद हो गई और वो धंधा कहीं और चला गया। लेकिन ये खुश कि भाई हाँ, हमने तो भाई यूनियन बनाई, मांगे मनवाई और कंपनी बंद करवाई, ये बोलते नहीं है। <laughs> ठीक है, तो मनुष्य को आलसी कौन बनाता है? उद्यमी मनुष्य को आलसी कौन बनाता है? कम्युनिस्ट। ये उसका आलस्य का लाल हसिया हथौड़ा है, ठीक है। मनुष्याणाम मतलब यहाँ मैंने वो उसको भगवे रंग में दिखाया है, इसका अर्थ है मैं हिंदुओं की बात कर रहा हूँ। सबसे ज़्यादा यूनियनबाजी वगैरह चलती है वो उन कंपनियों में चलती है जहाँ हिंदू मैनेजमेंट वगैरह है। मैं सीधा सीधा कहूँ तो मुस्लिम ओन्ड, जहाँ मुस्लिम ओन्ड कंपनी है, छोटे मोटे कंपनियाँ वगैरह है, जहाँ कोई यूनियनबाजी होती नहीं है, और सीधा सीधा मतलब यहाँ वामपंथी देखने नहीं जाता कि शोषण हो रहा है या नहीं हो रहा है, देखने ही नहीं जाता, ठीक है। उस अपने औकात समझता है, वो बाहर रहता है, वो केवल हिंदुओं को तकलीफ देने आता है, ठीक है। कुत्ते को पता होता है कहाँ लाठी पड़ेगी और कहाँ पे काटेगा नहीं, कहाँ पे लाठी नहीं पड़ेगी, तो वो वहाँ नहीं जाता। और हिंदू के शरीर में आलस का महान रिपु बना देता है। मतलब छोटे छोटे काम जो घर के काम वगैरह भी जो होते हैं ना, जो आदमी करते रहता है, तो बोले नहीं करो, नहीं भाई नहीं, ये सब काम हम नहीं करेंगे। डिलीवरी, ब्लिंकिट, जेप्पो, जेप्टो वगैरह ये सब वहाँ से हम कुरियर से मंगा देंगे, महंगा पड़ेगा ठीक है, पैसे दे देंगे, लेकिन हिल हिलेंगे नहीं घर से। महिलाएं जो है वो पति पर चिल्लाएंगी, तुम्हें क्या जाता है बोलने को, हमें वहाँ जाना पड़ता है, ये करना पड़ता है, वो करना पड़ता है। घर पे आता है, अभी घर पे आपके कौन आता है, आपके घर की रेकी, मतलब आपके घर में कौन है, क्या है, घर में कौन सी चीज़ें हैं, कहाँ आपका घर है, पूरा डेटा आपका उनके पास हो जाता है। उससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बाद में पता चल जाता है कि इनको हम हमारे बारे में ऐसी बात, इतनी बातें कहाँ से पता चली, या लड़की कैसे भाग गई, उसे फ़र्क नहीं पड़ता। आलस के सामने कुछ भी नहीं दिखता, ठीक है। तो मनुष्य के शरीर में आलस को बड़ा कौन करता है? वामपंथी, कामरेड, ठीक है। और इसका फ़ायदा कौन उठाता है? मतलब ये आलस्य मनुष्य का महान रिपु कैसे हो जाता है? तो रिपु आप अगर देखें तो कलर से सीधी बात बात सामने आ जाती है। सभी जो उद्यम, सभी जो व्यवसाय कभी हिंदुओं के हुआ करते थे, वहाँ भी हिंदू है नहीं। क्यों? क्योंकि उनको वामपंथियों ने बताया कि ये काम तुम्हारे करने लायक नहीं है, तुम्हें तो गवर्नमेंट जॉब करना चाहिए, वो करना चाहिए, वो करना चाहिए। अवेलेबल है क्या उतने? नहीं है। तो बता दिया कि तुमने सामने अन्याय, तुम्हारे साथ अन्याय हो रहा है, लेकिन ना गवर्नमेंट जॉब मिल रहा है, और जो काम, जो स्किल आपके पास है जिसके आप कमाई कर सकते हो, वो आपके पास बची नहीं।
लोगों को कह देते हैं मतलब लोग कहते हैं कि हमने किया, हमारे बच्चों को नहीं सिखाएँगे ये। अब बच्चे के पास वो भी नहीं रहा और ये भी नहीं रहा। फिर कहीं वॉचमैन लग जाता है या अपने यहाँ काम नहीं करेगा, अपने यहाँ मेहनत नहीं करेगा। शहर में जाके उससे कम कीमत में वहाँ नौकरी करेगा, हाड़ तोड़ मेहनत करेगा, लेकिन वो चलता है, शहर में है। पत्नी पसंद करती है कि मेरा पति शहर में है, हम शहर में रहते कहाँ रहते झुग्गी झोपड़ी में, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, उससे ज़्यादा बेहतर घर में गाँव में रह रहकर ज़्यादा अच्छे खा पी सकते हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। पत्नी गाँव में, पति शहर में, मुलाकात नहीं महीनों महीने, आता है तो पति की हेल्थ डावाडोल है, मतलब पूरे बर्बादी के आसार है, पत्नी को फ़र्क नहीं पड़ता, शहर में है पति, बस। गाँव में रहता है तो उसे पति मिलता भी है, सब कुछ होता है और सेहत भी अच्छी रहती है, वो उसे फ़र्क नहीं पड़ता, वो शहर में रहना चाहिए, हमें शहर में रहना है। तो ये और इसका फ़ायदा क्या है? आज गाँव में जो ज़मीनें हड़पी जा रही है या हिंदुओं के जो व्यवसाय हड़पे जा रहे हैं, वो किस कारण है? आलस्य का हंसिया हथौड़ा देखिए, लाल है, और मनुष्य नाम का भगवा देखिए। तो ये लाल हंसिया हथौड़े ने भगवा शरीर को आलसी बना रखा है। और सभी व्यवसाय कहाँ गए? महान रिपु के बड़े बड़े शत्रु के हाथ में। समझे आप? छोटी सा, छोटा सा वीडियो है, बहुत छोटा सा वीडियो है, ठीक है। आपको पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, थैंक यू. और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि दूसरों तक ये वीडियो पहुँचे। चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, ठीक है। धन्यवाद आपका।